हाई गाईज आज मैं एक वेजिटेजन कीटो रेसिपी दिखा रही हूं और यह पालक पनीर यह बहुत ही आसान और टेस्टी है और इसको बनाने के लिए एक पैन गरम करने रखें अब एक टेबल स्पून घी डाले घी का बहुत हाई स्मोकिंग पॉइंट है और कीटो में इ दाले फिर 5-6 जॉप्ट लहसुन के डाले फ्राइ करते रहे और आधा कप स्लाइस्ट प्यास का डाले आधा कप प्यास में 5 ग्राम काबोहाईट्रेट्स होते हैं अगर कीटो में है तो पूरे दिन में आधा कप से ज्यादा प्यास डाले क्योंकि इनमें काफी सारा शुग भी पैन पे धकन लगा ले और पालक को कुछ मिनट पकने दे जब पालक पककर आधी हो जाए तो पानी ठान ले पालक को मिक्सी में शिफ्ट कर दे और प्यूरी बना ले अब पैन में थोड़ा सा मखन मेल्ट करें फिर आधा टीस्पून जीरा डाले अब चार टमाटर की प्य प्यूरी डाल दें मैं यहां पर फ्रेश टमाटर की प्यूरी यूज़ कर रही हूं इस रेसिपी में टमाटर काब लिमिट के अंदर है पर पोर्शन आपको 4 ग्राम काब्स देगा पर पोर्शन से मेरा मतलब है एक बोल पूरे दिन में आपको 20 ग्राम काब लेने होते हैं इसलिए टमाटर प्याज लहसुन कैलकुलिट करके डालें टमाटर जब अच्छे से पक जाए तो एक टीस्पून धनिया पाउडर आधा टीस्पून जीरा पाउडर और आधा टीस्पून गरम मसाला का डालें अच्छे से मिलाएं और एक से दो मिनिट और सौटे करें अब 200 ml फ्रेश क्रीम एट करें और मिक्स कर लें नेक्स्ट पनीर के टुकड़े डालें और मिला लें और अब हमारा कीटो पालक पनीर तयार है सर्विंग बोल में शिफ्ट करें थोड़े से ग्रेटेट चीज से उसे गानिश कर लें और सर्दियों में ये रेसिपी एंजोई करें ये रेसिपी आपको दिन के काब लिमिट के अंदर ही रखेगी एक सर्विंग में लगभग 7 ग्राम काब मिलेंगे कीटो डायेट में प्रोटीन, कम काब्स और अच्छे क्वालिटी के फैट्स होते हैं और इस रेसिपी में ये सब कुछ है उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया हो इसे जरूर ट्राएं कीजेगा वीडियो लाइक को चैनल सब्सक्राइब करना ना बूलें और जल्दी मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ तक तक के चीजी क्रीमी बालक पनीर बनाएं और वजन खुशी से घटाएं बबाई